प्यारे बच्चों, welcome in Warsia Urdu medium class. तो बच्चों, यहाँ पर EVS पार्ट वन का सबक नंबर 16 पानी के बारे में आज हम सभी छोटी मोटी मालूमात हासिल करेंगे और साथ ही इस सबक के सवाल जवाब भी हल करेंगे। इससे पहले मेरे कई वीडियोस अपलोड हैं जिसमें नौवीं, दसवीं, आठवीं, सातवीं, छठी और अब ये पांचवी का EVS और <clears throat> अलग-अलग मजमून भी हैं जिसमें इंग्लिश, उर्दू, तारीख, सियासियात, ज्योग्राफिया वगैरह के सभी सवाल जवाब अपलोड है। इलेवेंथ स्टैंडर्ड के लिए भी मैंने एमसीक्यू सॉल्विंग डालना शुरू किया है। अगर आपके बड़े भाई बहन नीट सॉल्यूशन के लिए अगर प्रिपेयर कर रहे हैं तो मेरे चैनल को इस्तेफादा करने के लिए ज़रूर बताइए। नाम है एक्सीलेंट क्लासेस। ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं यहाँ पर पांचवी जमात का सोलवा सबक पानी, EVS ये पार्ट वन है। ज़रा याद कीजिए। नंबर वन, पानी से भरे हुए बर्तन में चमचा भर शक्कर, लकड़ी का भूसा, मिट्टी डालने पर क्या होगा, है ना? आपने कभी ऐसा करके देखा है? एक बार जरूर करके देखिए और कहीं साइड में रख दीजिए उसे और फिर देखिए उसमें क्या क्या स्मेल चेंज हो जाती है या उसकी सूरत बदल जाती है या उसमें कीड़े मकोड़े लगने लगते हैं, क्या होता है, आप इसका जरूर मुताला कीजिए। दूसरा है कि पानी किन हालतों में पाया जाता है। तीसरा है कि पानी का पीने का जो पानी होता है वो साफ और बेजरर करने के लिए क्या करते हैं। कभी आपने ध्यान दिया है कि अगर मैला पानी अगर अ, हमारे नल से आता है तो उसको साफ करने का एक बहुत ही आसान तरीका है। जो फिटकरी होती है ना, उसको हम पानी में चार से पांच बार ऐसा ऐसा राउंड राउंड बस घुमा के निकाल देते हैं। इतना ही करने से क्या हो जाता है, पानी की जितनी गंदगी होती है ना वो चुपके से जाके नीचे तल्ले में बैठ जाती है और ऊपर का पानी एकदम साफ हो जाता है। तो वो पानी डायरेक्ट भी पिया जा सकता है। तो ये एक तरीका है घर में पानी को साफ करने का। अब पानी की आलूदगी को हम देखेंगे कि आइए ये करके देखते हैं। बारिश हो रही हो उस वक्त खुली जगह पर रखे हुए साफ बर्तन में जमा पानी और जमीन पर बहने वाला पानी दो अलग-अलग बर्तनों में लेकर मुशाहिदा कीजिए। देखिए यहाँ पर आपको फिर कुछ करने के लिए कह रहे हैं, क्या फर्क नजर आता है, इसकी वजह क्या है। पानी में दूसरी अशिया शामिल हो जाए तो पानी आलूदा हो जाता है। कुछ अशिया पानी में तैरती रहती है, इसलिए पानी गैर शफाफ और गदला नजर आता है। कुछ अशिया पानी में हल हो जाती है और नजर नहीं आती। पानी में हल पजीर अशिया जानदारों के लिए मौलिक साबित होती है, तो हम इस पानी को आलूदा कहते हैं। नदियाँ और झीलें हमारे पानी के ज़खायर हैं, इनका पानी किस तरह आलूदा होता है।
अब बताइए तो भला आपके घर के बावर्ची खाने में हमाम से बाहर निकलने वाले गंदे पानी में कौन कौन सी अशिया मिली हुई होती हैं? देखिए यहाँ पर वो बोल रहा है हमाम यानी बाथरूम, और ये आपके घर के बावर्ची खाना है किचन में से क्या क्या आपको अशिया मिलती हैं वो बताने को कह रहा है। और गंदा पानी और इसकी नक्कासी कैसे की जाए। शहर और गांव के गंदे पानी को यकजा करके मुनासिब जगह बड़े आबी ज़ख़ीरे में छोड़ा जाता है। रिहायशी इमारतों, सनतों, खेतों, कारखानों से खारिज होने वाले गंदे पानी में कई किस्म की गंदगियां होती हैं। इनमें चंद हल पजीर और चंद गैर हल पजीर हो सकती है। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो पानी में मिक्स होती है, लेकिन कोई चीज़ें जो है जैसे वो, अब आप इस पानी को देखिए इसके ऊपर क्या क्या तैर रहा है, यानी मिट्टी, लकड़ी, पत्ते वगैरह जो है वो मिक्स नहीं होते, लेकिन नमक, शक्कर, पानी, कलर और जितने भी ग, मतलब जो कंपनियों से बहने वाला पानी जो होता है जिसमें केमिकल मिक्स होता है वो पानी में जाते भी हल हो जाता है। अब गैर खालिस आबी ज़ख़ीरा, मैले पानी में बीमारियों के जरासीम हो सकते हैं। कारखाने के गंदे पानी में जहरीली अशिया पाए जाने का इम्कान ज्यादा होता है। अगर ये सब गंदा पानी इसी हालत में आबी ज़ख़ीरों में छोड़ा जाए तो आबी ज़ख़ीरे का पानी आलूदा होकर मोहलिक हो जाता है। ऐसे पानी पीने या किसी और काम में इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। कारखानों के मालिकान पर यह पाबंदी है कि वो गंदे पानी पर मखसूस अमल करके ही उसे बाहर छोड़े। इसी तरह गांव का गंदा पानी आबी ज़ख़ीरों में छोड़ने से भी पहले इस पर मुकामी इंतजामिया के जरिए मखसूस अमल किया जाता है। ऐसा करने से आबी आलूदगी से बचा जा सकता है। अब नदी के बहते हुए पानी की कुदरती तौर पर किसी हद तक तखलीस होती है। इसके अलावा गांव को पानी पहुंचाने से कबल इनकी इसकी तखलीस की जाती है। क्या आप ये जानते हैं नदी में ज्यादा तनासुब में गंदगी मिल जाए तो कुदरती तौर पर पानी की तकसील तखलीस नाकाफी होती है। पानी में हल पजीर ऑक्सीजन का तनासुब कम हो जाता है, इसीलिए आबी जानदारों को खतरा लाहक होता है। अब पानी की तखलीस क्या है, आइए ये करके देखें। प्लास्टिक की एक बोतल लीजिए, उसके मुंह पर एक साफ सुथरा कपड़े का टुकड़ा बांध दीजिए, उसका निचला हिस्सा काटिए, बोतल को उल्टा करके इसमें शक्ल की मुताबिक कोयले के सफूफ, यानी यहाँ जो जो दिखाई दे रहा है वो आपको इस तरह जैसे कोयले का सफूफ, बारीक रेत और मोटी रेत की तय तैयार कीजिए। इस तरह से आपको बिल्कुल करना है। बोतल को कटिंग करना है, आगे कपड़ा बांध देना है और ये सारी चीजें भरना है। अब बोतल की शक्ल में बताए हुए तरीके से तरतीब दीजिए। अब कचरे वाला गंदा पानी आहिस्ता आहिस्ता बोतल में डालिए। बोतल के कटे हुए हिस्से में गिरने वाले पानी का मुशाहिदा कीजिए। ये पानी शफाफ नजर आता है, लेकिन आपने देख सीखा है कि इसके बावजूद इसमें खुर्दबैनी जानदार मौजूद हो सकते हैं, यानी जरासीम वगैरह हो सकते हैं। आबी तखलीस मरकज क्या है? अपने उस्ताद के साथ आपके गांव को पानी पहुंचाने वाले पानी की तक, तखलीस की मरकज़ की सैर कीजिए, वहाँ के अफसर से इजाज़त लेकर उससे मुलाकात कीजिए और ज़ैल के सवाल पूछकर पानी की तखलीस के अमल की मालूमात हासिल कीजिए। पहला सवाल होगा कि अवामी आब रसानी के लिए पानी कौन से आबी ज़ख़ीरे से लाया जाता है? दूसरा, रोज़ाना कितने लीटर पानी की तखलीस की जाती है? तीसरा, पानी को साफ, शफाफ और जरासीम से पाक करने के लिए कौन कौन से मखसूस अमल किए जाते हैं? चौथा, ये मखसूस अमल किस तरतीब में करते हैं? पांचवा, पानी की बदबू कम करने या ख़त्म करने के लिए क्या किया करते हैं? अब क्या आप ये जानते हैं सफ़र में कई बार हम पानी की बोतल खरीद कर पीते हैं? ये बात तो बिल्कुल सही है। रेलवे स्टेशन हो या बस स्टैंड हो वगैरह पर पीने के पानी की बोतलें फरोख्त होती हैं। इन बोतलों पर कौन सी मालूमात लिखी होती है वो पढ़िए और दूसरों को बताइए। बोतल में पानी कब भरा गया और पानी कब तक इस्तेमाल किया जाता है, ये मुद्दत बोतल पर छपी हुई होती है। पानी खरीदते वक्त ये मालूमात ज़रूर देखें। जब भी आप खरीदते हो ना तो डेट उसका देखने का कब वो बनी हुई है। बोतल खोलने के बाद पानी जल्द से जल्द इस्तेमाल कर लें। पानी खत्म होने के बाद बोतल को तोड़ मरोड़ कर कचरे के डिब्बे में डालें। तोड़ मरोड़ के भी, और बच्चों इसका जो ढक्कन होता है ना उसको दांतों से दबा के और बोतल में ही छोड़ दिया करें। इससे ये बोतल वापस यूज में भी नहीं आती है, ताकि बोतल में दोबारा पानी भरकर उसका पानी के लिए इस्तेमाल ना वो हो सके। बताइए तो भला, किसी एक खित्ते में बारिश बहुत अरसे तक ना हो तो पानी के लोग, वहाँ के लोगों की जिंदगी पर उसके क्या असरात होंगे? जाहिर सी बात है, बहुत दिन पानी ना हो तो पानी की कमी हो जाएगी। अवामी आबी तखलीस मरकज में मखसूस अमल क्या क्या होते हैं? देखिए, निथारना यानी पानी को छानना। गांव के पानी के जखीरे से लाया गया पानी टंकियों में साकिन हालत में रखा जाता है और फिटकरी का इस्तेमाल किया जाता है। दूसरा है ऑक्सीजन मिलाते हैं, उसको कैसे? पंप की मदद से पानी में हवा दाखिल की जाती है, जिसकी वजह से वहाँ की ऑक्सीजन, हवा की जो ऑक्सीजन पानी में हल हो जाती है। तीसरा, छानने की मशीन के जरिए पानी को छाना जाता है। चौथा, जरासीम से पाक करते हैं, कैसे? क्लोरीन मिलाकर पानी को जरासीम से पाक करते हैं। अब ये तस्वीर जो है चारों आप अच्छे से देख लीजिए। अब खुश्क साली यानी कहत किसे कहते हैं? अमले तबखीर की वजह से पानी मुसलसल भाप में तब्दील होता रहता है, जिसकी वजह से खुश्क और गर्म आबो हवा वाले इलाके की नदियां, तालाब, कुएं, बंद में पानी की सतह कम होती जाती है और इस इनमें से कई सूख भी जाते हैं। इसी तरह जमीन भी खुश्क हो जाती है और ऐसी हालत में जानवरों और हमें भी पानी की जो है वो किल्लत महसूस होती है। ज़राअत के लिए भी पानी नहीं मिलता, यानी कहत में कहत पड़ जाता है। कहत एक कुदरती आफत है।
खुश्कसाली में यानी जो सूखा पड़ता है तो उसमें अनाज और चारा मिलना मुश्किल हो जाता है। हमारी रियासत मुल्क या दुनिया के किसी खित्ते में कहत साली के बारे में आपने सुना होगा। जिस खित्ते में कहत साली होती है उस खित्ते के लोगों को बहुत खराब हालत का सामना करना पड़ता है। इस इलाके के हैवानात और नबातात भी कहत साली से मुतासिर होते हैं। हुकूमत की जानिब से कहत से मुतासिर लोगों को और हैवानात को आर्जी तौर पर महफूज मुकाम पर भेजा जाता है। उन्हें चारा, पानी और अनाज पहुंचाया जाता है। ऐसी सूरत हाल में पालतू जानवरों की निगहदाश्त के लिए चारा छावनियां बनाई जाती हैं। जो लोग घरों में पालते हैं पालतू जानवरों को, वो क्या करते हैं, एक ऐसा छत जैसा डाल देते हैं, उसके अंदर उनको रखते हैं, उनके इंतजामात कर लेते हैं। क्या करेंगे भला? गांव से दो तालाब दूर तालाब देखने के लिए आपको जमात की सैर के साथ जाना है। दिन भर के लिए पीने के पानी का इंतजाम करना है। पानी का इंतजाम अब कैसे करेंगे? तो बारिश की वजह से हमें बार बार पानी दस्तयाब होता है। आमतौर पर हम को साल भर में चार महीने बारिश का पानी मिलता है। बारिश की पानी का जखीरा न किया जाए तो रोजमर्रा की जरूरतों के लिए हमें पानी दस्तयाब नहीं होगा। अब बारिश का पानी रोकना सीखिए। कैसे रोकेंगे? रुके हुए पानी को जज्ब करके उसका इंतजाम कीजिए। साल भर पानी की जरूरत पूरी करने के लिए बारिश के पानी को रोकना पड़ता है। पानी को रोका जाए तो वो जमीन में जज्ब हो जाता है। जेर जमीन पानी का जखीरा बढ़ने पर दरख्तों को पानी मिलता है। इसी तरह कुओं को पानी मिलता है और ज़राअत करना मुमकिन होता है। अब पानी जमीन में जज्ब होने के लिए मुख्तलिफ कोशिशें की जाती हैं। बड़े बंद तामीर किए जाते हैं, लेकिन हर जगह बंद तामीर करना मुमकिन नहीं होता। ऐसे वक्त छोटे तालाब बनाना और ढलवान पर छोटे बंद बांधना, आड़ी नालियां खोदना, गांव के चश्मों और नालों पर बंद बनाकर पानी को रोकना जैसे काम हुकूमत और अवाम मिलकर करते हैं। पहाड़ी ढलवान पर नालियां, कुछ जगहों पर नदी के पाट में कुआं खोदकर वहां पानी का जखीरा करने का इंतजाम किया जाता है। कुछ मुकामात पर मकानों की छतों पर गिरने वाला बारिश का पानी पर नाले की मदद से आंगन में रखी हुई टंकियों में जखीरा किया जाता है। ऐसे तमाम तरीकों के जरिए अब देख रहे हैं आप यहाँ पे इस तरह से पानी को रोकने के लिए ये ऐसा दीवार बना दी जाती है ताकि वो रुक जाए और ज्यादा से ज्यादा पानी जमा किया जाता है। अब दस्तियाब पानी का किफ़ायत शौरी से इस्तेमाल करना और बारिश के पानी को रोक कर जमीन में जज्ब करना या टंकियों में जखीरा करना अहमियत रखता है। इस तरीके से बारिश के मौसम के बाद भी पानी हासिल हो सकता है। इस तरीके के इंतजाम को पानी का अहसन इंतजाम कहते हैं। एक अच्छा तरीका जिसको कहा जाता है। आपके गिर्द वो पेश पानी का इंतजाम किस तरह किया जाता है, ये आपको अपने बातचीत के दौरान डिस्कशन करना है। इसे हमेशा जहन में रखिए, पानी ही जिंदगी है, इसीलिए पानी को रोकिए और जज्ब करने का इंतजाम कीजिए, जखीरा कीजिए और किफ़ायत शौरी से इस्तेमाल कीजिए।
हमने क्या सीखा बच्चों? पहला हमने सीखा कि पानी में मज़र अशिया मिल जाए तो पानी आलूदा हो जाता है, यानी पानी को हमें हमेशा ढक कर रखना चाहिए और उसे बचाना चाहिए और किफ़ायत से यूज़ करना चाहिए। दूसरा, आबी ज़ख़ीरों को आलूदगी से महफूज रखने के लिए उनमें गंदा पानी छोड़ने से पहले कई मखसूस अमल करते हैं। देखिए, पीने पानी, पीने वाले पानी को छोड़ने से पहले उसको उसको किस किस तरह से, मैंने अभी ऊपर तस्वीरों में भी बताया ना, कैसे उसमें हवा डाली जाती है, कैसे साफ किया जाता है। और फिर यहाँ पर तीसरा है कि पानी पहुँचाने से कबल गाँव के आबी तखलीस मरकज में पानी में हल पजीर और गैर गैर हल पजीर अशिया पानी से अलग की जाती हैं। इसी तरह पानी को जरासीम से पाक किया जाता है। आगे है कि काफी अरसे तक बारिश ना हो तो कहत पड़ता है, ये तो है। छठा है यहाँ पर, पांचवा है यहाँ पे कहत ज़दा इलाके के तमाम इंसान, हैवानात और नबातात कहत से मुतासिर होते हैं। और आखिर में है कि पानी रोक कर, जज्ब करके या ज़ख़ीरा करके पानी बारिश के बाद के अरसे में हासिल करने को पानी का अहसन इंतज़ाम कहते हैं। एक बहुत ही बेहतरीन तरीका, इसे अहसन इंतज़ाम कहा जाता है। अब मश्क है बच्चों यहाँ पर, ये सवाल जवाब है। इसके लिए हम चलिए हमारे दूसरे पेज पे जाएँगे जहाँ पे हमने सवाल जवाब बना के रखे हैं। इसके लिए मैं पेन ले लेती हूँ ताकि हम आपको अंडरलाइन करके बता सकेंगे इसके जवाबात को अच्छे से। और यहाँ पर हमें पेन मिल गई, हम लेंगे red colour. Welcome in Warsia Urdu medium class. तो बच्चों ये सोलवा सबक पानी है, तो यहाँ पर हमारे सवाल जवाब शुरू होते हैं। दरसी किताब का सवाल नंबर अलिफ, क्या करेंगे भला? जमीन की ढलवान के सबब बागीचे की मिट्टी पानी के साथ बह जाती है। तो जवाब है अलिफ का, पेड़ पौधों को लगाकर पानी रोकने का इंतजाम करेंगे। जमीन की ढलवान रोकने के लिए ईंट या पत्थर का किनारी तामीर करने से भी मिट्टी बहना बंद हो सकता है। बे का सवाल है यहाँ पे, आइए दिमाग पर जोर दे। बारिश का पानी जमीन पर जज्ब हो, इस मकसद के लिए सड़कें और फुटपाथ किस तरह तामीर करेंगे? तो जवाब है, बारिश का पानी जमीन में जज्ब हो जाए इसके लिए फुटपाथ के दोनों जानिब मिट्टी की क्यारियां बनाएँगे और इसमें पौधों को लगाएँगे ताकि पानी जज्ब होगा और फुटपाथ पर लगाई हुई लादियां या टाइल्स के दरमियान गैप देने से भी पानी जज्ब हो जाएगा। अब जीम का सवाल है यहाँ पे, दर्ज ज़ैल सवालों के जवाब लिखिए। पहला सवाल है, कहत में कैसे हालात पैदा हो जाते हैं? तो जवाब है, कहत में नदियां, तालाब, बंद और कुओं में पानी की सतह कम होती जाती है और तो कुछ और तो और कुछ सूख भी जाते हैं। जानवरों और इंसानों को पानी की कमी हो जाती है। इन मुश्किलात में किसानों को भी ज़राअत के लिए पानी की किल्लत होती है। इस वजह से इंसानों को नकल मकानी भी करनी पड़ती है।
दूसरा है सवाल यहाँ पर, बारिश के बाद भी पानी हासिल हो इसके लिए हुकूमत और अवाम मिलकर कौन से काम करते हैं? तो जवाब है कि कहत में नदियां, तालाब, बंद और कुओं में पानी की सतह कम होती जाती है तो कुछ सूख भी जाते हैं। जानवरों और इंसानों को पानी की कमी हो जाती है। इन मुश्किलात में किसानों को भी ज़राअत के लिए पानी की किल्लत होती है। इस वजह से इंसानों को नकल मकानी करनी पड़ती है और इसका इंतज़ाम भी करना पड़ता है। तीसरा है सवाल यहाँ पर कि बारिश का पानी किस लिए रोकना पड़ता है? तो जवाब है, बारिश के लिए पानी का साल भर इंतजाम इस्तेमाल कर सके इसके लिए बारिश के पानी को जमा करना पड़ता है। रुका हुआ पानी जमीन में जज्ब होता है तो जेर जमीन का जखीरा बढ़ता है और इसी वजह से कुएं भरे रहते हैं। चौथा है सवाल यहाँ पे कि पानी का हसन इंतजाम किसे कहते हैं? जवाब है, जमा किया हुआ पानी किफ़ायत से इस्तेमाल करना और पानी बारिश के पानी को जमीन में जज्ब करना या टंकियों में भर कर रखना अहमियत रखता है। इस तरीके से बारिश के बाद भी इस तरह पानी की दस्तयाबी के इंतजाम को ही पानी का अहसन इंतजाम कहते हैं। अब दाल का सवाल है यहाँ पे, सही है या गलत बताइए और गलत जुमलों को दुरुस्त करके लिखिए। पहला सवाल है कि हमें साल भर बारिश का पानी दस्तयाब होता है, तो जवाब है गलत। गलत तो है तो हमें इस सही जवाब भी देना है ना। तो सही जवाब है कि हमें बारिश का पानी सिर्फ चार महीने ही दस्तयाब होता है, साल भर नहीं। दूसरा सवाल है इसी का, हुकूमत की जानिब से कहत से मुतासिरा लोगों और हैवानात को आर्जी तौर पर महफूज मुकाम पर भेजा जाया जाता है, तो जवाब है सही। तो यहाँ सरगर्मी है बच्चों आपके लिए। पहला है कि आपके सरपरस्त या दोस्त सहेली से गुफ्तगू करिए, अखबार में पढ़कर या वेबसाइट से मालूमात हासिल कीजिए। हमारी रियासत में किस साल कहत पड़ा था और इस पर काबू पाने के लिए कौन सी तदबीरें की गई थी। दूसरा सवाल है, अखबार में छुपी हुई यानी छपी हुई बहते हुए बहते पानी और ठहरे हुए पानी की तस्वीरें जमा कीजिए। अभी हमने तस्वीर एक देखी थी ना पहले, इस तरह से ये बच्चों आपको अपने ओन से ही सरगर्मी को मुकम्मल करना है। तो यहाँ पर हमारे सबक और सभी सवाल जवाब मुकम्मल हुए। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे लगे होंगे और समझ में जरूर आए होंगे। अच्छे लगे तो प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को, लाइक दीजिए और बहुत ज्यादा दोस्तों में, अपने उर्दू मीडियम के दोस्तों में जरूर शेयर करो बच्चों, ताकि उन्हें भी कोई डाइजेस्ट ना खरीदना पड़े और इन सब बताए हुए सवाल जवाब से वो भी अच्छे से घर बैठे कामयाबी हासिल कर सकते हैं। अगर इस सबक के मुतालिक कोई भी डाउट आपके जहन में आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछिए, मैं इंशाल्लाह जरूर जवाब दूंगी। तो मिलते हैं अगली वीडियो में नए लेसन के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज।